Hello and welcome to the KNOWLEDGE SOURCE. तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे, कल यूपी के सीएम ने Lucknow Municipal Corporation की बॉन्ड जो है उसको Bombay Stock Exchange में लिस्टेड करवाया। तो इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे कि ये लिस्टेड जो करवाया जाता है कोई भी स्टॉक, अगर बात करूँ मैं Municipal Corporation की, तो इससे क्या बेनिफिट होगा और क्यों करवाया जाता है और इसके चैलेंजेस क्या-क्या हैं, ये सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, आप हमारे Telegram channel KNOWLEDGE ATSOURCE से आके जुड़ सकते हैं। आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, W W W dot Facebook dot com slash KNOWLEDGE ATSOURCE. तो देखिए, कल जो चीफ मिनिस्टर जो यूपी के हैं उन्होंने Lucknow Municipal Corporation की बॉन्ड जो है उसको BSE में लिस्टेड करवाया। और ये जो LMC के बारे में बात करूँ अगर Lucknow Municipal Corporation की, तो ये civic body, first civic body है North India में अगर बात करूँ, जो कि अटल मिशन रेजुनेशन जो प्रोग्राम जो चल रहा है उसको, उसके अंडर जो डिफरेंट you know अगर सिटीज़ को डेवलप करना है, उनको उनकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर में इम्प्रूवमेंट करनी है, उनको जो state art of technology provide कराना है, तो ये कुछ ऐसा ये मिशन था जिसे हम अमृत के नाम से भी जानते हैं। तो ये इसके मिशन के अंडर ये जो बॉन्डिंग के लिस्टिंग जो हुई है, इससे क्या बेनिफिट्स होंगे हम आने वाले अभी सेशन में डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी के लिए आप ये जानिए कि जो ये Lucknow Municipal Corporation की जो ये BOND LISTED हुई Bombay Stock Exchange में, इससे ये 200 करोड़ की जो you know money जो रेज्ड कर सकता है वो Lucknow Municipal Corporation, ये एक ह्यूज फंड होगा वहाँ की लखनऊ की जो भी सिविक कम्युनिटीज़ को इम्प्रूव करने में, जो जो सिटी की जो रिक्वायरमेंट है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में, ड्रेन मैनेजमेंट में, जो भी रिक्वायरमेंट है उससे ये फुलफिल किया जाएगा। तो ये देखिए, अभी सबसे पहले कि आने अभी आपको ये समझा दूं मैं कि बॉन्ड एक्चुअली क्या होता है। तो ये बॉन्ड अगर मैं बात करूं, देखिए बॉन्ड जो होता है ये एक हाई सिक्योरिटी डेप्ट होता है, जो कि आ, कोई भी एंटिटी इसको रेज करता है, जिसके मैच्योरिटी पीरियड होने के बाद जब ये फुलफिल हो जाता है तो ये प्रिंसिपल के साथ इंटरेस्ट प्रोवाइड करता है, ठीक है। और ये अगर मैं बात करूँ, ये कैटेगरी है एक डेप्ट का, जहाँ पे जैसे मान लीजिए बोरोवर है कोई पर्सन ए, मान लीजिए you know B person से पैसे लेता है और वो मैच्योरिटी अगर मान लीजिए पाँच साल की अगर कंप्लीट हो जाती है, तो पाँच साल के बाद वो जो फिक्स्ड अमाउंट में जो प्रिंसिपल के साथ उसको इंटरेस्ट भी पे होता है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ अगर कौन-कौन से ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो बॉन्ड के through money you know organise करवाते हैं, तो देखिए ऑर्गेनाइजेशन जैसे कंपनीज हो गया, गवर्नमेंट हो गया, फिर म्यूनसिपैलिटीज जैसे मैंने हो गया अभी बात किया, तो ऐसे जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं या फिर जो एंटिटीज़ हैं जो ऐसे मतलब अगर इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है या फिर जो पैसे एक एडिक्वेट फंड्स अवेलेबल नहीं है जो कि वो इंफ्रास्ट्रक्चर के रिक्वायरमेंट को फुलफिल किया जा सके, तो इस सिनेरियो में क्या करते हैं कि ये जैसे म्यूनसिपैलिटी हो गया या फिर गवर्नमेंट हो गया, तो वो बॉन्ड इशू करती हैं।
अब क्या होता है कि बॉन्ड मैं भी इशू करता हूँ, कोई भी ए पर्सन इशू कर सकता है, लेकिन वो बॉन्ड की जो रिक्वायरमेंट होगी या वो जो अप्रूवल होगी वो डिफरेंट इन्वेस्टर से उसको अप्रूव नहीं किया सकेगा, क्योंकि उस पर जो ट्रस्ट की इशू आ जाती है। अगर इसी सेक्टर में बात करूँ जैसे म्यूनसिपैलिटीज़ हो गया या गवर्नमेंट हो गया, अगर ये सिनारियोज यहाँ पे अवेलेबल है, जैसे कि मान लो अगर म्यूनसिपैलिटी या फिर गवर्नमेंट या फिर कोई भी स्टेट गवर्नमेंट बॉन्ड इशू करती है, तो इस सिनारियो में क्या होता है कि डिफरेंट इन्वेस्टर्स वहाँ पे जाना चाहते हैं और इस बॉन्ड को लेना चाहते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि वो जो अगर मैं रिक्वायरमेंट बात करूँ कि उस प्रिंसिपल जो भी मैच्योरिटी पीरियड के बाद वहाँ पे आपको उतने पैसे मिलेंगे ही मिलेंगे, इसलिए एक ये सेफ गेम माना जाता है, ठीक है। सो, अगर इसके अलावा ये जो कॉर्पस है ये कलेक्ट जो जो भी कलेक्शंस या मनी you know अगर कलेक्ट होते हैं, इससे क्या होता है कि जो बिजनेस और ऑपरेशंस है या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर की रिक्वायरमेंट है, अगर मैं अगर स्पेसिफिकली बात करूँ म्यूनसिपैलिटी की, ये क्यों Lucknow Municipal Corporation ने ये बॉन्ड इशू किया, तो इसका मेन रीजन है कि जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर रिक्वायरमेंट है उस सिटी की उसको फुलफिल किया सके, ठीक है। सो, अगर मैं बात करूँ कि क्या एडवांटेजेस या फिर डिसएडवांटेजेस होते हैं बॉन्ड की, देखिए सबसे पहले तो एडवांटेज होता है, जैसा मैंने आपको बताया कि एक इनकम जो होता है वो फिक्स्ड अमाउंट में आपको एक प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों आपको मिलेगा, जो कि अगर मैच्योर्ड हो जाता है वो जो भी बॉन्ड जितने साल के लिए वो इशू किया गया है, ठीक है। इसका डिसएडवांटेज हो सकता है कि बॉन्ड जो है वो लोअर टर्नआउट अगर स्टॉक से देता है, अगर स्टॉक के बारे में बात करूँ, स्टॉक मार्केट के ऊपर डिमांड और सप्लाई पे ये वर्क करता है, तो क्या होगा, कभी स्टॉक में जो रिक्वायरमेंट होगी किसी चीज़ की तो वो ज़्यादा होगी, जिसके चलते क्या होगा कि जो आपको अगर बेनिफिट हो सकेगा या फिर हायर you know return पे आप उस स्टॉक को अपने शेयर को आप बेच सकेंगे। तो ये कुछ डिसएडवांटेज होते हैं या फिर एडवांटेज में बोलूँ, ठीक है। फिर इसके बाद है कि अगर आप बॉन्ड को अगर मैच्योरिटी पीरियड तक आप रखते हैं तो उसको प्रिंसिपल के साथ इंटरेस्ट मिलेगा, जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया। फिर इसके बाद जो है ये प्रॉफिट जो है, अगर आप बॉन्ड को रीसेल करते हैं, मान लीजिए आप सात साल के लिए बॉन्ड ये अप्रूवल हुआ है और पाँच साल के बाद अगर आप चाहते हैं कि इसको मैं बेच दूं, तो आपको आराम से जितनी अमाउंट आपने उसमें इन्वेस्ट किए हैं वो ईजिली आपको मिल जाता है, ठीक है। सो, अगर डिसएडवांटेज के बारे में बात करूँ, जैसे कंपनी जो है, मान लीजिए अगर जैसे इस केस में मैंने आपको बताया कि सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट जब बॉन्ड इशू करती है तो इन्वेस्टर दौड़ के आते हैं उस बॉन्ड को लेने के लिए, क्योंकि उसमें जो डिफॉल्टिंग की चांसेस होती हैं बहुत ही नैरो है। अगर केस में बात करूं जैसे कंपनीज हो गई, डिफरेंट कंपनीज अगर कोई बॉन्ड इशू करती है उस केस में डिफॉल्टिंग के चांसेस रहते हैं, जिसके चलते ना ही वो कोई उसमें इंटरेस्ट देता है उस बॉन्ड को खरीदने में, और कोई खरीदता है तो उसके चांसेस ऑफ डिफॉल्टिंग वो ज़्यादा होते हैं as compare to bond issued by the government, whether it may be a central government और स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है।
और इसके बाद है कि बॉन्ड जो कि अगर बॉन्ड्स की जो वैल्यू है वो over the period of time वो फॉल हो सकती है। जैसा मैंने आपको बताया कि स्टॉक एक्सचेंज में अगर आप मनी इन्वेस्ट करते हैं तो उसमें according to demand of need and supply जो भी वहाँ पे जो चेंजेस हैं उसके चलते या फिर आप बेनिफिट भी हो सकता है या फिर आपको वहाँ पे अपने पैसे गंवा भी सकते हैं। लेकिन अगर बॉन्ड के बारे में बात करूँ तो उसकी जो फिक्स्ड अमाउंट होती है, जो प्रिंसिपल एक फिक्स्ड अमाउंट पे उतने साल के लिए होती है, जिसमें कि आपकी आप ये देख सकते हैं कि आपको सेफ मनी माना जाएगा अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट की बॉन्ड या फिर स्टेट गवर्नमेंट में इन्वेस्ट कर रहे हैं। फिर देखिए अगर बात करूं मैं कि Lucknow Municipal Corporation Bond की स्पेसिफिकली किस तरीके की बॉन्ड है, तो देखिए जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन बॉन्ड जो है वो अर्बन लोकल बॉडीज जो है उसने रेज किया है। जो स्पेसिफिक मेन रीजन है कि जो भी फाइनेंसिंग प्रॉब्लम्स है या फिर जो बजटरी एलोकेशंस है डिफरेंट गवर्नमेंट की, स्पेशली अगर यूपी गवर्नमेंट के बारे में बात करूं तो वो इनएडिक्वेट है, तो उसके चलते ये बॉन्ड इशू किया गया है। और ये जो लखनऊ है वो ninth है ऐसा कंट्री में जो कि बॉन्ड की जो इशू है उसकी अराउंड three three thousand six hundred crore तक उसकी डिमांड पहुंच गई। तो ये एक मैसिव अमाउंट है अगर मैं बात करूं Lucknow Municipal Corporation Bond की, ठीक है। सो, अगर ये बॉन्ड जो अगर बात करूं, ये ये बॉन्ड Brickwork Ratings के द्वारा ए ए इसको रेटिंग दिया गया है। तो इसका मतलब ए ए की मतलब इसकी हाई क्रेडिट क्वालिटी है, जहां पे ये जो ये मैच्योरिटी पीरियड होने के बाद इसकी अगर डिमांड जो भी you know अगर इसमें आपको डिफॉल्टिंग के चांसेस बहुत ही नैरो हैं और यहाँ पे जो आपकी रिटर्न होगी वो बिल्कुल फिक्स्ड है, ऐसा ए का मतलब होता है, ठीक है। इसके बाद ए के अलावा फिर ए ए ए ट्रिपल ए होता है, फिर इसमें बी ए होता है, ऐसा कुछ होता है। लेकिन ए का मतलब ये होता है कि इसमें हाई यील्डिंग चांसेस है, यहाँ पे आपकी मनी सेफ रहेगी, ठीक है। सो, अगर मैं बात करूं कि Municipal Corporation Bond जो ये इशू किया गया है, ये अगर मैं बात करूं लखनऊ Lucknow Municipal Corporation की, तो ये क्यों किया गया है, इसके बेनिफिट्स क्या होंगे, तो ये देख लेते हैं। देखिए वर्ल्ड बैंक ने अभी कुछ दिन पहले अपना रिपोर्ट एक दिया था जहां पे इंडिया के अर्बनाइजेशन के अकॉर्डिंग उसकी रिपोर्ट थी वो, जहां पे उन्होंने बोला कि इंडिया की जो अर्बनाइजेशन की ग्रोथ है वो 33% तक इंक्रीज हो रही है और धीरे धीरे ये आने वाले 2050 में 2050 तक अराउंड 50% की जो मार्किंग है वो क्रॉस कर जाएगी। और अगर मैं बात करूं साइज ऑफ अर्बन पॉपुलेशन की, तो वो अराउंड 400 टू 429 मिलियन है, जो कि लार्ज है as compare to other countries. तो हमारी अर्बनाइजेशन की जो ग्रोथ ट्रेजेक्टरी है वो बहुत ही तेजी से आगे बढ़ रही है। लेकिन अगर मैं बात करूं, जैसे अर्बनाइजेशन होता है तो आपके पास बहुत सारे चैलेंज आते हैं। आपके पास अगर मान लीजिए, अगर मैं अगर मैं बात करूं दिल्ली का एग्जांपल ले लीजिए, जब स्टार्टिंग में दिल्ली की जब you know अगर 10 साल या 20 साल पहले तक उसकी टेरिटोरी यहाँ तक होगी, अब धीरे धीरे क्या हुआ कि लोग आते गए, इसके बाद क्या हुआ एनसीआर आ गया, यानी कि नॉर्दर्न कैपिटल रीजन्स। तो यहाँ पे जो टेरिटोरी के अलग अलग कुछ पार्ट्स हैं वो भी डेवलप होने लगे। तो जिसके चलते क्या होता है कि जो रिसोर्सेज हमारे अवेलेबल हैं उस एरिया में, उस पर बहुत ही ज़्यादा इंपैक्ट पड़ता है। और अल्टीमेटली हम देखते हैं कि अर्बनाइजेशन के चलते फ्लैश फ्लड्स आते हैं, कोई चोकिंग पॉइंट हो जाएगा जहाँ पे you know water drainage के सिस्टम वहाँ पे ब्लॉक हो जाएगी, तो इसके चलते फ्लड्स आएंगे। या फिर अगर मैं बात करूँ एडिक्वेट लोग यू नो रोड के किनारे पे अपना घर बनाने लगेंगे, तो इस तरीके के situation situation you know time to time हमें झेलना पड़ता है। तो अगर मैं बात करूं, अगर कोई भी Municipal Corporation Bond ये इशू किया गया तो इसका स्पेसिफिक रीजन है कि जो अर्बनाइजेशन की ग्रोथ है या फिर जो रिक्वायरमेंट है जिसके चलते अभी रिसोर्सेज पे इतना इम्पैक्ट पड़ रहा है, उसको देख में उसको देखते हुए वहाँ में वहाँ की की डेवलपमेंट को you know वहाँ पे डेवलप किया जा सके, वहाँ की जो फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करानी है, जो अभी नीड आ रहा है, जो चेंजिंग पॉपुलेशन सिनारियोज को उसको देखा जा सके। तो ये बेसिक आइडिया होता है कि कोई municipal corporation bond you know bond issue करती है, ठीक है। सो ये अगर मैं बात करूँ, ये म्युनिसिपल बॉन्ड जो है ये अर्बन लोकल बॉडीज का है और ये रेज करेगा फाइनेंस जो कि स्पेसिफिक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो भी वहाँ के रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने में मदद करेगा, ठीक है। जैसे गवर्नमेंट बजटरी जो भी एलोकेशंस होता है डिफरेंट म्युनिसिपैलिटीज के लिए, तो वो अभी टाइम टू टाइम हमने देखा है कि जो इनएडिक्वेट होता है, जो पब्लिक सेक्टर की डिमांड है उसमें गवर्नमेंट कहीं ना कहीं इनएफिशिएंट होती जा रही है, जिसके चलते अभी जैसे मान लो अगर मैं यू नो लखनऊ कैपिटल है तो वहाँ की जो डिमांड होगी वो और ज़्यादा होगी कि बजटरी एलोकेशन ज़्यादा है, ताकि क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर में और ज़्यादा यू नो इम्प्रूव किया जा सके या फिर जो नया इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया जा सके। तो इसलिए म्युनिसिपल बॉन्ड ये इशू किया गया है Bombay Stock Exchange में, जिससे कि मनी रेज होगा, वहाँ पे इन्वेस्टर्स आएंगे और उस पैसे को लेके फिर वहाँ की जो डेवलपमेंट है उसमें इंप्रूवमेंट लाया जा सके। ये बेसिक आइडिया है। सो, मैं आशा करता हूँ कि आपको इस सेशन में कुछ नया सीखने को मिला होगा। So that's it for today. Thank you as always for joining.